मकर रासी वालों का आज का रासी फल यानि की 31 दिशंबर का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है धनू मकर एस्पेशल में तो आईए आज का वीडियो सुरू करते हैं और जानते हैं आपके आज के दिन के बाड़े में दोस्तों वीडियो को आप पूरा देखें एसकीप कहें भी न करें क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपके लिए आज के दिन का अनोखा टोटका भी है जिस टोटके को फॉलो करके आप दिन को बेहतर बना सकते हो तो सब से पहले हम देख लेते हैं आज के पंचांग के बाड है 7 बज के 13 मिनट में और सुर्यास्थ है 5.34 में चंद्रोदे है 10.54 एम में और चंद्रास्थ है 10.18 पी एम में रितु है सिसिर और आज का दिन काल है 10.20 शंतावन सेकेंड का महिना है पॉस और आज आपके लिए शुभ समय है 12 बज के 3 मिनट पी एम से 12.44 पी एम तक और रशुभकाल है 9.17 एम से 9.69 एम के बीच में राहुकाल सुरू होता है 2.69 पी एम से 4.60 पी एम के बीच में और फिर दिसासूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आपका आज का पंचांग अब हम आगे वरते हैं और जानते हैं आज के दिन के बाड़े में शब से पहला है आपका प्रेम शंबंध जो की आज काफी ज़्यादा बेहतर रहेगा शांदार रहने वाला है आज के दिन आप प्यार का भरपूर लुथ उठाने वाले हैं अपने प्रेमी के साथ आज अगर आप कहीं घूमने जाते हो तो वहां आपका प्रेम शंबंध प बेशाए बेशाए के लिहाद से भी दिन आपका सही है बेहतर हैं कामकाज में जिस सफलता की आपको तलास लंबे अर्से से थी वो सफलता की और आज आप बढ़ेंगे आप आज पहला कدم उठाने वाले हैं कामकाज में आपको शोहरत मिलेगी पहचान मिलेगी जिसकी आपक कारे छित्र में कहीं कोई लापड़ वाही न करें पूरे एकागरता के साथ आप काम करें आप शफल अवश्य होंगे इसके बाद है आपका बैवाहिक जीवन तो आज आपको यह फिल होने वाला है कि आपका जीवन साथी इससे बेतर आज तक कभी नहीं हुआ था आपका जीवन साथी आपके लिए इतना ज्यादा प्यार आज तक कभी नहीं कर रहा था यह सब आज आप फिल करने वाले हैं और अपने दामपत्य जीवन को आज आप मजे में लेने वाले हैं दोस्तों आगे हम और बात करेंगे लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस विडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इस विडियो को आप लाइक कर दें साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर दें घंटे को ओन पे ओन कर दें और वीडियो को पूरा आज आपके बोड़ी में उर्जा की कहीं कोई कमी नहीं रहने वाली है जिस भी काम में आज आप हाथ लगाओगे उस काम को पूरा करते वक्त आपके सरीर में उर्जा की कमी नहीं होगी जिस फुर्ती के साथ आप काम सुरू करेंगे उसी फुर्ती के साथ आज आप काम खत्म भी करने वाले हैं इसके बाद है आपका धन शंपत्ती ये भी शामाणे में बेहतर रहने वाला है आज के दिन वैसे तो आपके पास पैसा रहेगा लेकिन आज आप पैसे खर्च भी करने वाले हैं अगर आपके पास आज कोई के लिए आता है आपसे पैसे मांगता है वो जरूत मंद हो या आपका कोई अपना आदमी हो उसका हलप आज आप करने वाले हैं और हलप करने के बाद आपको सुकून भी आज काफी जयादा मिलने वाला है इसके बाद है आपका पाणिवारिक जीबन जो कि बहुत ही ज्यादा बेहतर रहने वाला है आज के दिन अगर घड़ वालों के शाथ आप समय बिताते हैं तो ये आपके लिए वो खुसी का लम्हा होगा जो आपकी मन को शांत कर देगा आपको भीतर से बहुत ही ज्यादा खुस कर देने वाला है तो अब जानते ह आज के उपाई के बारे में कि आखिर आप क्या उपाई करेंगे तो दिन आपका शांदार हो जाएगा दोस्तों उपाई ये है कि आज आप सफेद गाई को रोटी खिलाएं इससे आपका दिन बहतर हो जाएगा और बाधाएं आपको आज नहीं आने वाली है तो हम सम मिलते फिर एक नए वेडियो में तब तक के लिए नमस्कार जय हिंद जय भारत वंदे मातरम जय सी आराम राधे राधे